Hello friends, welcome to my channel Study with Kartik. Today we'll study ratio, proportion and unitary method. तो आज हम लोग पढ़ेंगे ratio, proportion and unitary method maths में। तो आज हम लोग पढ़ेंगे RATIO के बारे में। तो आज हम लोग RATIO से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है 84 पैसे टू रुपीज थ्री। अब हम लोग के इस क्वेश्चन में ये जो है 84 पैसे टू रुपीज थ्री, इसे हम लोग को सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना है RATIO के फॉर्म में। तो अब हम लोग इसे कैसे करेंगे, 84 पैसे टू रुपीज थ्री। अब यहाँ पर है रुपीज थ्री, रुपीज थ्री, तो इसे हम लोग लिख सकते हैं 300 पैसे, क्योंकि ये पैसे में है तो हम लोग इसे भी पैसे में कन्वर्ट कर देंगे। तब हम लोग लिखे 84 पैसे टू रुपीज थ्री, इसे हम लोग इस तरह लिख सकते हैं 84 पैसे टू 300 पैसे। अब हम लोग इसे रिड्यूस करेंगे, इसे हम लोग अब रिड्यूस करते हैं 84 बाई 300। अब हम लोग इसे रिड्यूस करेंगे तो टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, टू फिफ्टीन जा थर्टी, फिर टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन, टू फाइव जा टेन हो गया, फिर थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन बाई जा थ्री फाइव जा फिफ्टीन। तो ये है सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। इसे हम लोग लिखेंगे सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। अब हम लोग इसे रेडियो RATIO में कैसे लिखें, इसे हम लोग लिख सकते हैं seven is to twenty five. अब है दूसरा question, three weeks is to thirty days. Three weeks is to thirty days, इसे अब हम लोग कैसे लिखेंगे। अब थ्री वीक्स है तो थ्री वीक्स में कितने दिन होते हैं, ट्वेंटी वन डेज। तो ट्वेंटी वन डेज इसे हम लोग लिख सकते हैं twenty one days is to thirty days, इसे हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। अब हम लोग इसे कैसे सॉल्व करें, अब हम लोग इससे पहले रिड्यूस कर देते हैं लोवेस्ट फॉर्म में, फिर हम लोग इसे लिखेंगे RATIO में। थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री टेन जा थर्टी, तो ये हो गया seven by ten. Seven by ten is equal to seven is to ten. अब हम लोग इसे सेवन इज टू टेन लिख सकते हैं। अब यहाँ पर तो थ्री वीक्स, तो थ्री वीक्स का हम लोग कन्वर्ट करेंगे डेज में, हो जाएगा ट्वेंटी वन डेज, और थर्टी डेज था तो इसे हम लोग इसलिए twenty one days is to thirty days लिखे, तो RATIO में आया सेवन इज टू टेन। अब दूसरा क्वेश्चन है, Rohit earns rupees fifteen thousand three hundred and saves rupees one thousand two hundred twenty four per month. Find the ratio of his income and savings, his income and expenditure and his expenditure and savings. अब हम लोग इसे कैसे सॉल्व करेंगे। अब एक आदमी है जिसका नाम है रोहित, तो वह हर महीने पंद्रह हजार तीन सौ रुपये कमाता है और उसमें से one thousand two hundred twenty four rupees save करता है। अब हम लोग का RATIO ढूंढना है पहले इस इनकम एंड सेविंग्स। तो इसका इनकम हो गया रुपीज फिफ्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड। तो इस इनकम एंड सेविंग्स पहले हम लोग इसका सॉल्व करते हैं। तो इनकम क्या है रुपीज फिफ्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड और उसका सेविंग्स है rupees one thousand two hundred twenty four. अब हम लोग इसे रिड्यूस करते हैं सिंपलेस्ट फॉर्म में। तो इसे हम लोग लिख सकते हैं fifteen thousand three hundred by one thousand two hundred twenty four. इसे हम लोग अब रिड्यूस करते हैं। तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर हो गया, three hundred six, four three जा ट्वेल्व, थर्टी थ्री, फोर एट जा thirty two, one ten, four two जा ट्वेंटी, फोर फाइव जा ट्वेंटी। अभी हो गया, अभी six nine eight thirteen sixteen eighteen. तब हम लोग इसे थ्री से रिड्यूस कर सकते हैं, थ्री से रिड्यूस कर सकते हैं, थ्री टेन जा थर्टी, थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, ट्वेंटी टू, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब ये टू है और ये थ्री और सेवन ट्वेल्व फोर्टीन फिफ्टीन। अब ये भी थ्री से रिड्यूस हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, वन टू थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री टू जा सिक्स वन फाइव, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब ये हो गया four hundred twenty five by thirty four. अब हम लोग इसे किस तरह रिड्यूस करेंगे? अब ये हो गया four five five six seven eight nine. अब ये और ऐसे रिड्यूस नहीं हो रहा, तब हम लोग इसे किस तरह रिड्यूस करेंगे? ये अब रिड्यूस होगा सेवनटीन से, तो सेवनटीन टू जा थर्टी फोर और सेवनटीन टू जा थर्टी फोर ये हो गया, फिर एटी फाइव हो गया, तो सेवनटीन फाइव जा एटी फाइव, ये हो गया ट्वेंटी फाइव बाई टू। तो ट्वेंटी फाइव बाई टू का हम लोग लिख सकते हैं RATIO के फॉर्म में twenty five is to two. तो ये हो गया इसका answer his income and savings का। तो इनकम हो गया ट्वेंटी फाइव के RATIO में और इसका इनकम एंड टू सेविंग्स हो गया twenty five is to two. और अगर हम लोग को करना होता है सेविंग्स टू इनकम तो हो जाए two is to twenty five, उसी का उल्टा। अब है his income and expenditure. तो एक्सपेंडिचर क्या होता है? अब एक्सपेंडिचर हम लोग को हिंदी में बोल सकते हैं खर्चा, तो उसका खर्चा तो यहाँ पर नहीं देगा कि उसका कितना एक्सपेंडिचर है, तो इसके हम लोग सब्ट्रैक्ट करके भी कर सकते हैं। तो हम लोग fifteen thousand three hundred minus one thousand two hundred twenty four भी कर सकते हैं उसका एक्सपेंडिचर ढूंढने के लिए। तो ten minus four six, nine minus two seven हो गया, फिर ये नाइन माइनस टू हो गया seven, two minus two zero, five minus four one, fourteen thousand seventy six. तो ये हो गया उसका एक्सपेंडिचर और इनकम है उसका fifteen thousand three hundred. Rupees fifteen thousand three hundred is to rupees fourteen thousand seventy six. अब हम लोग इसे रिड्यूस करते हैं, rupees fifteen thousand three hundred divide by rupees fourteen thousand seventy six. अब हम लोग इसे कैसे रिड्यूस करें? अब हम लोग इसे भी रिड्यूस करते हैं, फोर ये सेवन थर्टीन सेवनटीन एटीन हो गया, five six seven eight nine, तो ये हो गया नाइन। अब हम लोग इसे थ्री से रिड्यूस कर सकते हैं और हम लोग ये भी देखते हैं कि और किस नंबर से रिड्यूस होता है, सेवन से, सेवन टू जो fourteen, one three, seven one seven sixty, तो सेवन से नहीं होगा। इसे हम लोग थ्री से काटते, थ्री फोर जो ट्वेल्व ट्वेंटी, थ्री फाइव जो थ्री सिक्स जो एटीन, ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन जो ट्वेंटी सेवन, थ्री टू जो सिक्स।
थ्री फाइव जो फिफ्टीन, थ्री वन जो थ्री, ज़ीरो ज़ीरो, फिर ये फाइव सिक्स, फिर ये नाइन, फिफ्टीन, नाइनटीन और ये ट्वेंटी वन। तो ये भी थ्री से हो रहा है। तो थ्री वन जो three, twenty one, three seven जो twenty one, one thousand seven hundred हो गया। अब इसे भी करते थ्री से, थ्री वन जो three one six, three five जो फिफ्टीन, थ्री वन जो थ्री सिक्स एटीन, वन टू थ्री फोर जो ट्वेल्व, सिक्स इलेवन फिफ्टीन और ये सिक्सटीन। अब ये थ्री से नहीं होगा और ये भी थ्री से नहीं होगा, तब हम लोग इसे किस नंबर से करेंगे? तो ये हो जाएगा सेवनटीन से हम लोग करके देखते हैं। सेवनटीन सेवनटीन एट जा सेवन जा फिफ्टी सिक्स, फाइव एट वन जा फाइव थर्टीन, सेवनटीन नाइन सेवन नाइन जा thirty three, six six seven nine जा नाइन फिफ्टीन वन फिफ्टी थ्री आ रहा है। तो ये सेवनटीन से, ये जो जाएगा थ्री, तो ये सेवनटीन से हो रहा है। तो इसे हम लोग सेवनटीन से कर सकते हैं। तो सेवनटीन वन जा सेवनटीन, फिर ये जीरो जीरो हंड्रेड हो गया और सेवनटीन नाइन जा, फिर ये थर्टी फोर सेवनटीन टू जा। अब हंड्रेड बाई नाइन्टी टू होगी, इसे भी हम लोग रिड्यूस करते हैं। टू फिफ्टी जा, टू फोर जा एट वन टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू ट्वेंटी फाइव, टू टू जा फोर, टू ट्वेंटी थ्री जा। अभी आ रहा है twenty five is to twenty three, अभी और रिड्यूस नहीं हो रहा। तो इसका आंसर हो गया twenty five is to twenty three. तो ये हो गया इसका आंसर, ये हो गया इसका ratio, his income and expenditure. अब लास्ट है इसका एक्सपेंडिचर और सेविंग्स। अब है इस एक्सपेंडिचर एंड सेविंग्स, तो उसका एक्सपेंडिचर है फोर्टीन थाउजेंड सेवेंटी सिक्स और सेविंग्स है one thousand two hundred twenty four. तो एक्सपेंडिचर है यहाँ पर लिखते हैं हम लोग फोर्टीन थाउजेंड सेवेंटी सिक्स और उसका सेविंग्स है one thousand two hundred twenty four, तो rupees one thousand two hundred twenty four. अब हम लोग इसका भी RATIO निकालते हैं सिंपलेस्ट फॉर्म में। इसे हम लोग रिड्यूस करते हैं सेवन थर्टीन सेवनटीन एटीन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री फोर जा ट्वेल्व ट्वेंटी, थ्री सिक्स जा एटीन, ट्वेंटी नाइन सेवन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी, थ्री टू जा सिक्स, थ्री एट ट्वेल्व, ये नाइन फिफ्टीन नाइनटीन ट्वेंटी वन हो गया और ये ट्वेल्व थ्री वन जा three one ten, three to जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन वन टेन, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री वन जा थ्री वन सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन वन नाइन, थ्री सिक्स जा एटीन वन टू, थ्री फोर जा twelve, six seven eight nine ten हो गया। फिर ये इससे नहीं हो रहा तो इसे हम लोग सेवन से करके देखते हैं या फिर सेवनटीन से। तो सेवन वन जा सेवन सिक्सटी सिक्स, ये सेवन से नहीं होगा, सेवनटीन से करके देखते हैं। सेवनटीन सेवनटीन एट जा सेवन सेवन जो फोर्टी एट, सेवन सेवन जो फोर्टी नाइन, सेवन एट जो फिफ्टी सिक्स, एट वन जो एट थर्टीन। तो ये हो रहा है सेवनटीन से। इसे अभी हम लोग करके देखते हैं, सेवनटीन नाइन जो one fifty three, seventy nine जो one fifty three, thirty four. तो दोनों हो रहे हैं सेवनटीन से। तो सेवनटीन एट जो वन थर्टी सिक्स और ये जगह सेवेंटी नाइन जो वन फिफ्टी थ्री और फिर ये हो गया थर्टी फोर, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, टू फोर जा एट हो गया, टू फोर जा एट वन टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर वन टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स। तो ये हो गया twenty three is to two, twenty three is to two, ये हो गया इसका आंसर। तो इस एक्सपेंडिचर एंड सेविंग्स हो गया twenty three is to two, उसका इनकम था, इनकम तो और सेविंग्स हो गया twenty five is to two, income और एक्सपेंडिचर हो गया twenty five is to twenty three और एक्सपेंडिचर और सेविंग्स हो गया twenty three is to two. और यहाँ पर सेविंग्स का आया वैल्यू टू, तो यहाँ पर भी आया सेविंग्स का वैल्यू टू, यहाँ पर एक्सपेंडिचर का आया ट्वेंटी थ्री और यहाँ पर भी आया ट्वेंटी थ्री। तो ये हो गया इसका आंसर। अब है क्या question, divide rupees one thousand five hundred seventy five between Kamal and Madhu in the ratio seven is to two. अब दो लोग हैं कमल और मधु और टोटल जो मनी है वो है rupees one thousand five hundred seventy five. अब एक RATIO दिया गया है सेवन इज टू टू, तो हम लोग के इस RATIO में, तो इस RATIO से one thousand five hundred seventy five rupees divide करना है कमल और मधु में। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, तो पहले हम लोग लिख लेते हैं सम ऑफ RATIO. तो सम ऑफ RATIO, अब RATIO है seven is to two, seven is to two है ये RATIO. अब सेवन प्लस टू क्या हो जाएगा, नाइन। तो ये हो गया सम ऑफ RATIO. अब टोटल अमाउंट, अमाउंट जो कि हो गया टोटल मनी, वो हो गया rupees one thousand five hundred seventy five. अब हम लोग को दोनों में डिवाइड करना है इस RATIO में सेवन इज टू टू में। तो हम लोग लिख लेते हैं कमल शेयर, कमल्स शेयर और उसके बाद मधु शेयर। अब पहले हम लोग कमल का शेयर ढूंढते हैं कि उसे कितने पैसे मिलेंगे। तब यहाँ पर RATIO seven is to two, तो यहाँ पर जो सेवन नंबर है वो कमल के लिए रिप्रेजेंट किया होगा, तो यहाँ पर हम लोग सेवन लिख लेते हैं। और जो सम है RATIO का वो है नाइन। अब यहाँ पर सम हम लोग इसलिए निकाले हैं क्योंकि यहाँ पर ये हम लोग को डिवाइड करना है, तो सेवन बाई नाइन हम लोग इसे लिख सकते हैं, इंटू हम लोग कर देंगे one thousand five hundred seventy five, क्योंकि हम लोग को इतना पैसा कमल को देना है सेवन बाई नाइन RATIO में, seven is to two ratio में। तो थ्री थ्री जो नाइन, थ्री फाइव जो फिफ्टीन, थ्री टू जो सिक्स वन फाइव, थ्री फाइव जो फिफ्टीन, थ्री वन जो थ्री, थ्री वन जो थ्री, थ्री सेवन जो ट्वेंटी वन, वन फाइव, थ्री फाइव जो फिफ्टीन। अब seven into one seventy five ये करते हैं, Five seven thirty five five three seven seven forty nine fifty two two five seven seven और ये हो गया seven one seven twelve one thousand two hundred twenty five. तो ये हो गया कमल का शेयर। अब हम लोग मधु का शेयर ढूंढते हैं। मधु शेयर तो ये होगा टू बाई नाइन। अब हम लोग इससे लिखेंगे टू बाई नाइन क्योंकि मधु का है two by nine into one thousand five hundred seventy five. तो ये कट जाएगा और फिर ये हो जाएगा वन सेवेंटी फाइव। तो one seventy five into two ये हो गया मधु का शेयर। फाइव तो टेन, सेवन तो फोर्टीन, फिफ्टीन, टू वन टू थ्री, तो रुपीज़ थ्री फिफ्टी। ये हो गया मधु का शेयर और ये हो गया कमल का शेयर। ये कमल का शेयर और ये मधु का शेयर। अगर हम लोग इन दोनों का ऐड करें तो हम लोग को मिलेगा one thousand five hundred seventy five, five seven five one. अब है दूसरा क्वेश्चन, चौथा question, the ratio of zinc and copper in an alloy is seven is to nine. If the weight of the copper in the alloy is 11.7 kg, find the weight of zinc in it. अब एक अलॉय है जो कि जिंक और कॉपर का बना हुआ है। अब जो RATIO है जिंक और कॉपर का उस अलॉय में वो है सेवन is to nine. Zinc का सेवन हो गया और कॉपर का नाइन। अगर जो वेट है अलॉय का, अलॉय में जो वेट है कॉपर का वो है इलेवन पॉइंट सेवन के जी, तो हम लोग को उस अलॉय में जिंक का भी वेट ढूंढना होगा। अब अलॉय में कॉपर का कुछ वेट है तो जिंक का भी कुछ वेट होगा और यहाँ पर एक RATIO दिया हुआ है, तो हम लोग को जिंक का वेट ढूंढना है उसमें। तो इसे हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे? अब हम लोग लिखते हैं RATIO, पहले लिख लेते हैं सेवन इज टू नाइन। तो हम लोग पहले मान लेते हैं let the weight of zinc be, let the weight of zinc be seven x. तो हम लोग जिंक का वेट मान लेंगे सेवन एक्स, क्योंकि हम लोग को जिंक का वेट नहीं पता तो हम लोग उससे सेवन एक्स मान लेंगे। और हम लोग कॉपर का वेट भी तो मान लेंगे नाइन एक्स क्योंकि ये नाइन में है। Let the weight of copper भी, कॉपर भी नाइन एक्स, कॉपर भी नाइन एक्स या फिर नाइन टू एक्स। अब यहाँ पर कॉपर का वेट दिया हुआ है, कॉपर का वेट है यहाँ पर इलेवन पॉइंट सेवन के जी। अब हम लोग के यहाँ पर जिंक का वेट ढूंढना है, तो हम लोग जिंक का कैसे वेट ढूंढेंगे? तो इसके लिए पहले हम लोग को एक्स का वैल्यू ढूंढना होगा, तो वो हम लोग कैसे ढूंढेंगे? हम लोग इस तरह ढूंढ सकते हैं क्योंकि हम लोग को कॉपर का वेट पता है nine x is equal to one eleven point seven K G, eleven point seven K G. तो एक्स हो गया one hundred seventeen by ten, यहाँ पर ये नाइन मल्टीप्लिकेशन में दूसरे साइड जाके हो जाएगा डिवीजन में, ये हो गया नाइन हो जाएगा यहाँ पर, वन बाई नाइन हम लोग इसे लिख देंगे। फिर ये रिड्यूस हम लोग करते हैं, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, थ्री ज़ीरो nine twenty seven, three nine जा ट्वेंटी वन, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री ज़ीरो नाइन। तो ये हो गया thirteen by ten, thirteen by ten हम लोग इसे यहाँ लिखेंगे। एक्स का वैल्यू हो गया थर्टीन बाई टेन, जिसे हम लोग लिख सकते हैं वन पॉइंट थ्री, क्योंकि यहाँ पर टेन है तो वन पॉइंट थ्री से हम के जी हम लोग इसे लिख सकते हैं। तो एक्स का वैल्यू है वन पॉइंट थ्री के जी। अब हम लोग को ढूंढना है जिंक का वेट और कॉपर का वेट। तो हम लोग को कॉपर का वेट पता है जो कि है इलेवन पॉइंट सेवन के जी। तो पहले हम लोग कॉपर का लिख लेते हैं, weight of copper in the alloy. हम लोग इसे माने थे नाइन एक्स, तो ये हो जाएगा nine into x, nine into x हम लोग इसे लिख सकते हैं, या फिर हम लोग इसे लिख सकते हैं nine into one point three K G. तो वन पॉइंट थ्री इंटू नाइन होगा सेवन टू नाइन वन नाइन इलेवन, तो ये हो गया इलेवन पॉइंट सेवन के जी। तो ये हो गया कॉपर का वेट जो कि पहले से दिया हुआ था। अब हम लोग जिंक का वेट ढूंढते हैं जो हम लोग माने थे सेवन एक्स, तो seven x is equal to seven into x is equal to seven into one point three K G. तो वन पॉइंट थ्री इंटू सेवन, तो ये हो गया नाइन पॉइंट वन के जी। तो ये हो गया जिंक का वेट। तो कॉपर का वेट है इलेवन पॉइंट सेवन के जी और जिंक का वेट है nine point one K G. So we'll study more about ratio, proportion and unitary method in the next video. Please subscribe my channel and thank you so much for watching. Hello friends, welcome to my channel Study with Kartik. Today we'll study ratio, proportion and unitary method. तो आज हम लोग पढ़ेंगे proportion और के बारे में। तो कल हम लोग ने पढ़ा था RATIO के बारे में, आज हम लोग proportion पर कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, पहला वन फोर सिक्स एट और ट्वेल्व। तो ये हम लोग यहाँ पर इस क्वेश्चन में डिटरमाइन करना है कि ये सब जो नंबर्स है ये सब proportion में है कि नहीं। तो इसके लिए पहले हम लोग इसे एक मेथड से करेंगे। अगर हम लोग को जानना है कि ये सब जो नंबर्स है ये सब proportion में है कि नहीं, तो उसके लिए एक ट्रिक है। Product of means is equal to product of extremes, या फिर product of extremes is equal to product of means. पहले हम लोग ये लिख लेते हैं, product of extremes is equal to product of means.
अब ये क्या होता है? अब product of extremes is equal to product of means. अब हम लोग इसे मान सकते हैं four is to six as eight is to twelve. अब यहाँ पर एक्सट्रीम हो गया फोर और ट्वेल्व, एक्सट्रीम हो गया फोर और ट्वेल्व, और मीन हो गया सिक्स और एट जो कि हो गया बीच पे। अब हम लोग को ढूंढना है कि ये सब जो नंबर्स है ये सब PROPORTION में है कि नहीं। तो अगर product of extremes product of mean से इक्वल है तो फिर ये नंबर्स PROPORTION में है। अब हम लोग ये करके देखते हैं। एक्सट्रीम्स है फोर और ट्वेल्व, तो फोर इंटू ट्वेल्व ये हो गया एक्सट्रीम्स, और मीन्स है सिक्स और एट, तो सिक्स इंटू एट, इसे हम लोग इस तरह भी लिख सकते हैं। अब इन दोनों का हम लोग मल्टीप्लाई करके देखेंगे और अगर ये दोनों इक्वल हुए तो फिर product of extremes is equal to product of means होगा, यानी कि ये सब नंबर्स PROPORTION में होंगे। तो ट्वेल्व इंटू फोर, फोर टू जा एट, फोर वन जा फोर, फोर्टी एट, और सिक्स एट जा फोर्टी एट। अब यहाँ पर दोनों में आ रहा है फोर्टी एट, इसका मतलब हुआ कि product of extremes, product of extremes is equal to product of means. तो फोर इंटू ट्वेल्व ये हो गया प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स और प्रोडक्ट ऑफ मीन्स हो गया सिक्स इंटू एट। तो ये दोनों इक्वल है इसलिए ये सारे नंबर्स PROPORTION में। तो इसे हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, four is to eight as four is to six है यहाँ पे, four is to six as eight is to twelve. तो ये सब PROPORTION में है। अब है सेवन, फोर्टी टू, थर्टीन और सेवेंटी। तो इसमें भी हम लोग को डिटरमाइन करना है कि ये सब नंबर्स PROPORTION में है कि नहीं। तो ये होगा seven is to forty two. इसे हम लोग इसमें भी यही हम लोग करेंगे, product of extremes is equal to product of mean. यही ट्रिक है, ये मेथड है जिससे हम लोग ढूंढ सकते हैं कि जो नंबर्स है, जो गिवन नंबर्स है वो PROPORTION में है कि नहीं। तो यहाँ पर ये सब एक्सट्रीम्स हो गए सेवन और सेवनटीन, ये हो गए एक्सट्रीम्स, और मीन हो गए, मीन्स हो गए फोर्टी टू और थर्टीन। अब हम लोग इनको मल्टीप्लाई करते हैं, तो सेवन इंटू सेवेंटी एट और फोर्टी टू इंटू थर्टीन, ये दोनों मीन्स हो गए। अब अगर इन दोनों का जो रिजल्ट हुआ वो बराबर होगा तो फिर ये सब नंबर्स PROPORTION में हो गए। तो इसे हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, seventy eight into seven, seven six जा फोर्टी टू, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन जा फिफ्टी सिक्स, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन हो गया, फिर ये हो गया fifty four, five hundred forty six. और forty two into thirteen, three to जा सिक्स, फोर थ्री जा ट्वेल्व, टू वन जा टू, फोर वन जा फोर, सिक्स फोर फाइव। अब ये भी आ रहा है फाइव हंड्रेड फोर्टी सिक्स। अब जो दोनों का रिजल्ट है प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स और प्रोडक्ट ऑफ मीन्स के, ये दोनों इक्वल है, तो product of extremes is equal to product of means. तो five hundred forty six is equal to five hundred forty six. तो अब हम लोग कह सकते हैं कि ये सारे जो नंबर्स है ये सब PROPORTION में है। तो seven is to forty two as thirteen is to seventy eight. तो ये चार नंबर्स PROPORTION में है या फिर ये दो रेशियोज। अब ये दूसरा क्वेश्चन है fifty five is to eleven as x is to six. अब इस क्वेश्चन में हम लोग को ये करना है, अब यहाँ पे एक दो रेशियोज है और ये जो दोनों रेशियोज है वो PROPORTION में है, पर यहाँ पर एक नंबर का वैल्यू नहीं दिया हुआ है तो उसे हम लोग x माने हैं। तो यहाँ पर हम लोग को x का वैल्यू ही ढूंढना होगा। तो ये हम लोग कैसे ढूंढेंगे, अब ये भी हम लोग इसी मेथड से करेंगे। Product of extremes is equal to product of means. तो 55 पहले हम लोग को एक्सट्रीम्स का ढूंढ लेते हैं, product of extremes is equal to product of means. तो 55 into six is equal to, इसलिए हम लोग मान लेंगे 55 into six is equal to eleven x. हम लोग ये इक्वेशन बना के अभी सॉल्व कर सकते हैं। तो इलेवन एक्स हम लोग इसलिए माने हैं क्योंकि यहाँ पर x का वैल्यू हम लोग को नहीं पता, और अगर हम लोग इसे इलेवन इंटू एक्स भी लिख सकते हैं और हम लोग इलेवन एक्स भी लिख सकते हैं। हम लोग यहाँ पर ढूंढना है x का वैल्यू और फिर ये हम लोग को यहाँ पर जो नंबर है वो मिल जाएगा। सिक्स फाइव जो थर्टी जीरो थ्री, सिक्स फाइव जो thirty, three hundred thirty is equal to eleven x. तो three hundred thirty is equal to eleven x हो गया। अब हम लोग इसे कैसे करेंगे, अब x यहीं पर आएगा और यहाँ पर इलेवन चल जाएगा डिवीजन में, क्योंकि यहाँ पर ये है मल्टीप्लिकेशन में। इलेवन वन इलेवन, इलेवन थ्री जो थर्टी थ्री, थर्टी। तो x का वैल्यू है थर्टी, यानी कि यहाँ पर जो नंबर होगा वो होगा thirty. Fifty five is to eleven as x is to six, यानी कि fifty five is to eleven as thirty is to six. Fifty five is to eleven as thirty is to six. तो हम लोग ने इसे इस तरह ढूंढना। अब product of extremes is equal to product of means होता है, ये हमेशा याद रखिएगा क्योंकि इससे हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन PROPORTION से रिलेटेड सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि ये हो गया फिफ्टी फाइव इंटू सिक्स हो गया, ये हो गया एक्सट्रीम्स, प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स, और मीन्स हो गया इलेवन और एक्स, इलेवन इंटू एक्स हो गया, ये प्रोडक्ट ऑफ मीन्स। पर यहाँ पर हम लोग को एक्स का वैल्यू नहीं पता था, इसलिए हम लोग को वही ढूंढना था, तो हम लोग इसलिए इस मेथड को अप्लाई किए। Product of means is equal to product of extremes. अब है दूसरा question, twenty seven is to x as sixty three is to eighty four. अब हम लोग इसे कैसे सॉल्व करेंगे, इसे भी हम लोग सेम ही मेथड से सॉल्व करेंगे। तो ये होगा twenty seven into eighty four, जो कि हो गया product of extremes is equal to, यहाँ पर हो गया एक्स इंटू सिक्सटी थ्री, इसे हम लोग लिखेंगे सिक्सटी थ्री एक्स। अब हम लोग इससे मल्टीप्लाई करते हैं twenty seven into eighty four, eighty four into twenty seven, eight two seven seven forty nine, seven fifty six, fifty eight, Eight sixteen eleven twelve one two तो two thousand two hundred sixty eight two thousand two hundred sixty eight is equal to sixty three x अब हम लोग इसे भी उसी तरह से सॉल्व करेंगे इक्वेशन बना के। तो two thousand two hundred sixty eight divide by sixty three यहाँ पर ये मल्टीप्लिकेशन में तो दूसरे साइड जाकर हो जाएगा डिवीज़न में। Divide by sixty three is equal to x होगा अब यहाँ पर। अब हम लोग इसे रिड्यूस करते हैं। ये थ्री से डिविजिबल है और ये भी थ्री से डिविजिबल एट फोर्टीन सिक्सटीन एटीन तो थ्री टू ज़ सिक्स थ्री वन ज़ थ्री थ्री सेवन ज़ ट्वेंटी वन वन फाइव वन सिक्स हो गया थ्री फाइव ज़ फिफ्टीन वन एट थ्री फाइव ज़ फिफ्टीन थ्री सिक्स ज़ एटीन अब ये भी थ्री से डिविजिबल है सेवन ट्वेल्व फिर ये हो गया एटीन थ्री सेवन ज़ ट्वेंटी वन थ्री टू ज़ सिक्स वन फाइव थ्री फाइव ज़ फिफ्टीन थ्री टू ज़ सिक्स ये है सेवन थ्री ज़ ट्वेंटी वन फिर फोर्टी टू ये भी सेवन से डिविजिबल है। सेवन थ्री ज़ ट्वेंटी वन फोर्टी टू सेवन फाइव ज़ थर्टी फाइव सेवन सिक्स ज़ फोर्टी टू अब यहाँ पर x का वैल्यू आया है थर्टी सिक्स तो थर्टी सिक्स हो गया यहाँ पर x का वैल्यू तो हम लोग ये कह सकते हैं twenty seven is to x यानी कि हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं thirty six as sixty three is to eighty four तो ये हो गया इसका आंसर तो यहाँ पर x का वैल्यू है थर्टी सिक्स x का वैल्यू यहाँ पर आ गया थर्टी सिक्स तो यहाँ पर x का वैल्यू है थर्टी सिक्स और ये हो गया इसका आंसर तो यहाँ पर भी हम लोग वही मेथड अप्लाई किए product of extremes is equal to product of means अब है एक और क्वेश्चन थ्री फोर्टी एट सिक्सटी सेवेंटी five और दूसरा है थर्टी सिक्स नाइन्टी और टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव तो हम लोग को इस क्वेश्चन में ये डिटरमाइन करना है, ये देखना है कि ये सब जो नंबर्स है, ये सब कंटिन्यूड PROPORTION में है कि नहीं। अब कंटिन्यूड PROPORTION क्या होता है? अब जैसे कि हम लोग मान लेते हैं कि तीन नंबर्स है ए बी और सी अब कंटिन्यूड PROPORTION में होता है कि जो बी वाला नंबर है, यानी कि बी तो वो दो बार आता है, जैसे कि A is to B A is to B as B is to C तो ये होता है कंटिन्यूड PROPORTION में। मतलब कि ये जो प्रोडक्ट ऑफ़ मीन्स होते हैं, जो मीन्स वाले नंबर्स होते हैं, वो दोनों सेम ही रहते हैं। तो 48, 60 और 75 ये तीन नंबर्स है। तो इसे हम लोग लिख सकते हैं 48 is to sixty as sixty is to seventy five ये हम लोग इसे लिख सकते हैं। पर हम लोग को ये देखना है कि ये सब कंटिन्यूड PROPORTION में है कि नहीं। तो इसके लिए पहले हम लोग ये लिखेंगे 48 into seventy five forty eight into seventy five और 60 इंटू सिक्सटी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ये b है, इसे हम लोग b मान के लेंगे। तो 60 इंटू सिक्सटी तो ये हो गया product of means is equal to product of extreme. इसमें भी हम लोग को यही करना है, पर ये सब जो नंबर है ये सब है कंटिन्यूड PROPORTION में। तो 48 eight into seventy five Eight five जो forty, zero four, five four जो twenty four, seven eight जो fifty six six five, seven four जो twenty eight, thirty three, zero ten, three four five six three, three thousand six hundred. फिर सिक्सटी इंटू सिक्सटी भी हो जाएगा, सिक्सटी इंटू सिक्सटी ये भी हो गया थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो इसका मतलब हुआ कि ये सब जो नंबर्स है ये सब कंटिन्यूड PROPORTION में, सब हम लोग कहेंगे कंटिन्यूड PROPORTION में। तो forty eight is to sixty as sixty is to as sixty is to seventy five, ये हो गया इसका आंसर। मतलब कि ये सब कंटिन्यूड PROPORTION में है। तो प्रोडक्ट ऑफ मीन्स हो गया यहाँ पर sixty into sixty, sixty into sixty और प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स हो गया forty five, forty eight into seventy five. अब हम लोग दूसरा क्वेश्चन भी कुछ इसी तरह से सॉल्व करेंगे। सबके लिए यही मेथड होता है PROPORTION में, product of means is equal to product of extremes. जिसमें भी हम लोग वही करते हैं, thirty six into two hundred twenty five, two hundred twenty five और नाइन्टी इंटू नाइन्टी। तो two hundred twenty five into thirty six हम लोग करते हैं, सिक्स फाइव जो थर्टी, जीरो थ्री, सिक्स टू जो ट्वेल्व, फिफ्टीन, सिक्स टू जो ट्वेल्व, थर्टीन, फाइव थ्री जो फिफ्टीन, वन, थ्री टू जो सिक्स सेवन, थ्री टू जो six, zero, ten, ten, eleven, six, seven, eight. तो यार है एट थाउजेंड वन हंड्रेड। अब हम लोग नाइन्टी इंटू नाइन्टी भी करके देखते हैं, तो ये भी आ गया eight thousand one hundred, eight thousand one hundred यानी ये हो गया एट थाउजेंड वन हंड्रेड। तो ये हो गया कंटिन्यूड PROPORTION में। अब हम लोग इसे भी लिख सकते हैं thirty six is to ninety as ninety is to two hundred twenty five. तो इसे ही हम लोग कहते हैं कंटिन्यूड PROPORTION और हम लोग इससे भी यूज करेंगे product of means is equal to product of extreme. तो कंटिन्यूड PROPORTION बेसिकली ये होता है कि अगर तीन नंबर्स दिए हुए हैं जैसे कि ए, बी और सी, तो उससे हम लोग मान सकते हैं A is to B as B is to C, मतलब कि जो मीन्स वाले नंबर्स है वो सेम ही रहेंगे। If nine x x forty nine are in PROPORTION find the value of x. तो ये भी हो गया कंटिन्यूड PROPORTION में, ये भी कंटिन्यूड PROPORTION में हो गया क्योंकि यहाँ पर एक्स दो बार है, तो इसका मतलब कि जो मीन्स वाले नंबर है उनका वैल्यू सेम है। तब यहाँ पर हम लोग को एक्स का वैल्यू ढूंढना है। अब हम लोग ये कैसे करेंगे, अब इसमें भी हम लोग product of means is equal to product of extremes करेंगे। तो प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स हो गया नाइन इंटू फोर्टी नाइन, ये हो गया extremes is equal to x square. तो हम लोग इससे ऐसे भी लिख सकते हैं x square is equal to nine into forty nine. अब हम लोग यहाँ पर एक्स स्क्वायर क्यों लिखे, अब यहाँ पर प्रोडक्ट ऑफ मीन्स है जो कि हम लोग मान सकते हैं एक्स इंटू एक्स, क्योंकि product of means is equal to product of extremes. इसे हम लोग लिख सकते हैं एक्स इंटू एक्स, पर एक्स इंटू एक्स होगा एक्स स्क्वायर, तो इसे हम लोग लेंगे एक्स स्क्वायर।
अब x square is equal to nine into forty nine तो नाइन इंटू फोर्टी नाइन हो गया फोर हंड्रेड फोर्टी वन। अब हम लोग इसे कैसे सॉल्व करेंगे? अब यहाँ पर x है, हम लोग को x square का वैल्यू नहीं ढूंढना, हम लोग को ढूंढना है x का वैल्यू। तो x का वैल्यू ढूंढना है तो हम लोग यहाँ पर x रखेंगे और फिर ये जो स्क्वायर है इसका वो हम लोग हटा देंगे। हटा देंगे तो वो दूसरे साइड चल जाएगा और वो यहाँ पर लग जाएगा। तो x is equal to four hundred forty one square four hundred forty one. अब हम लोग को इसे, हम लोग इसे लिख सकते हैं, फोर हंड्रेड फोर्टी वन को लिख सकते हैं twenty one into twenty one. हम लोग इसे इस तरह भी लिख सकते हैं और फिर x का वैल्यू हो जाएगा ट्वेंटी वन। अब ये हम लोग कैसे किए? अब यहाँ पर थे नाइन, चार नंबर्स थे नाइन, एक्स, एक्स और फोर्टी नाइन, ये है। अब product of means is equal to product of extremes. Means है यहाँ पर x और x, तो x इंटू एक्स हो गया एक्स स्क्वायर और नाइन इंटू फोर्टी नाइन हो गया फोर हंड्रेड फोर्टी वन, तो x square is equal to four hundred forty one. अब यहाँ पर x भी स्क्वायर भी है, अब अगर हम लोग को स्क्वायर हटाना है, हम लोग को ढूंढना है x का वैल्यू, तो हम लोग उसका स्क्वायर हटा देंगे और वो चल जाएगा दूसरे साइड पे, तो ये हो जाएगा स्क्वायर फोर हंड्रेड फोर्टी वन। अब x का वैल्यू हम लोग फोर हंड्रेड फोर्टी वन का हम लोग लिख सकते हैं twenty one into twenty one भी, तो x का वैल्यू हो गया ट्वेंटी वन, हम लोग ये स्क्वायर फिर हटा दिए तो x का वैल्यू है ट्वेंटी वन। तो इसे हम लोग लिख सकते हैं nine is to twenty one as twenty one is to forty nine. तो ये हो गया x का value. So we'll study more about proportion in our next video. Please subscribe my channel and thank you so much for watching. Hello friends, welcome to my channel Study with Kartik. Today we'll study ratio, proportion and unitary method. तो आज हम लोग पढ़ेंगे UNITARY METHOD के बारे में। तो आज हम लोग UNITARY METHOD से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है 4.5 gram of an alloy of copper and zinc contains 3.5 gram of copper. तो एक अलॉय है जिस, जिसका वेट है वो है 4.5 ग्राम, तो वेट ऑफ अलॉय है 4.5 ग्राम। अब वो जो अलॉय है वो बना है कॉपर और जिंक से, वो अलॉय बना है कॉपर और जिंक से, और जो उसमें कॉपर का वेट है वो है 3.5 ग्राम, तो वेट ऑफ कॉपर हो गया 3.5 ग्राम। अब हम लोग को यहाँ पर जिंक का वेट नहीं पता है और हम लोग को पता है अलॉय का वेट और उसमें जो कॉपर है उसका वेट। अब यहाँ पर लिखा है what weight of copper will there be in 18.9 gram of alloy. तो अगर मान लेते हैं कि अलॉय है, एक अलॉय है जिसका वेट है 4.5 ग्राम और अगर उसमें जो कॉपर का वेट है वो 3.5 ग्राम है, तो वैसे ही एक वैसे ही अलॉय में जिस, जो जिसका वेट है 18.9 ग्राम उसमें कितना वेट होगा कॉपर का। तो इसे हम लोग कैसे ढूंढेंगे? अब यहाँ पर दिया गया है 4.5 ग्राम और हम लोग को पहले ढूंढना पड़ेगा 1 ग्राम ऑफ अलॉय में कितना वेट होता है कॉपर का, इसलिए हम लोग इसे इस तरह करेंगे। तो हम लोग अगर कम चाहिए तो हम लोग करेंगे divide weight of copper in 1 gram of alloy.
Copper in one gram alloy, weight of copper in one gram of alloy होगा। ये इसे हम लोग कैसे ढूंढेंगे? अब, अब यहाँ पर हम लोग इसे करेंगे डिवाइड, इसे हम लोग करेंगे डिवाइड, तो थर्टी फाइव बाई टेन, हम लोग इसे डेसिमल हटा देंगे तो हो जाएगा thirty five by ten, three point five को, और into ten by forty five, क्योंकि हम लोग इसका रेसिप्रोकल लेंगे क्योंकि हम लोग इसे डिवाइड कर रहे हैं। अब हम लोग इसे मल्टीप्लाई करते हैं, टेन वन जा टेन, टेन वन जा टेन, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, तो ये आ रहा है seven by nine, seven divide by nine. तो वेट ऑफ जो कॉपर है वन ग्राम ऑफ एलॉय में वो होगा सेवन बाई नाइन, ये एक फ्रैक्शन में आ रहा है। अब हम लोग को ढूंढना है कि eighteen point nine gram of alloy में कितना वेट होगा। अब यहाँ पर दिया था weight of alloy four point five gram, पहला जो अलॉय था। अब उस, उस अलॉय में जो पहला, ऐसे मानते हैं कि हम लोग की, हम लोग के पास तीन अलॉय है। पहला अलॉय है जो कि है फोर पॉइंट फाइव ग्राम का और उसमें वेट है कॉपर का थ्री पॉइंट फाइव ग्राम, और जो दूसरा अलॉय है वो वन ग्राम का है और उसमें जो वेट है कॉपर वो है सेवन बाई नाइन ग्राम का। अब तीसरा अलॉय है वो एटीन पॉइंट नाइन ग्राम का है और हम लोग का उसका वेट जो है कॉपर का, उसमें जो कॉपर का वेट है वो हम लोग को ढूंढना है। तब हम लोग को चाहिए ज़्यादा, तो हम लोग इससे मल्टीप्लाई करेंगे। तो weight of copper in eighteen point nine gram of alloy, weight of copper in eighteen point nine gram of alloy, तीसरा हम लोग कर देंगे multiply, seven by nine into one eighty nine by ten, ये सब हम लोग करेंगे मल्टीप्लाई, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एट्टीन, नाइन वन जा नाइन, फिर twenty one into seven by ten, तो ट्वेंटी वन इंटू सेवन होगा सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा fourteen, one forty seven by ten. तो ये आ रहा है weight of copper in eighteen point nine gram of alloy. अब one forty seven by ten को हम लोग लिख सकते हैं फोर्टीन पॉइंट सेवन, हम लोग ये लिख सकते हैं और हम लोग ग्राम ऐड कर देंगे तो forty fourteen point seven gram of copper. तो ये हो गया इसका आंसर। मतलब कि eighteen point nine gram of alloy में जो कॉपर का वेट होगा वो होगा फोर्टीन पॉइंट सेवन ग्राम। अब अगला क्वेश्चन है, thirty five inland letter cost rupees eighty seven point five zero, how many such letters can we buy for rupees three hundred fifteen. अब कुछ इनलैंड लेटर्स है, टोटल इनलैंड लेटर्स है जो कि है थर्टी फाइव। अब पैंतीस इनलैंड लेटर्स का जो कॉस्ट है वो rupees eighty seven point five zero है। How many such letters can we buy for rupees three hundred fifteen. अब यहाँ पर ये उल्टा पूछ रहा है, मतलब कि ये वहाँ पे पूछ रहा है कि हम लोग तीन सौ पंद्रह रुपये में कितना लेटर्स बाय कर सकते हैं। यहाँ पर ये नहीं पूछ रहा है कि यहाँ पर कि हम लोग कि आठ लेटर्स कितने रुपए में बाय कर सकते हैं। यहाँ पर ये पूछ रहा है कि तीन सौ पंद्रह रुपये में कितने लेटर्स बाय कर सकते हैं? तो इसके लिए हम लोग को ढूंढना पड़ेगा लेटर्स, कितने लेटर्स आते हैं एक रुपए में। Letters bought in rupees one. तो अब एक इनलैंड लेटर कॉस्ट का तो ज़्यादा हो गया क्योंकि पैंतीस इनलैंड लेटर है और कॉस्ट है eighty seven point five zero, मतलब कि एक इनलैंड लेटर का कॉस्ट ज़्यादा होगा। तो इसलिए हम लोग इसे लिख सकते हैं thirty five by eighty seven point five zero. अब हम लोग यहाँ पर इसका डेसिमल हटा देंगे तो फिर ये जो हंड्रेड हो जाएगा तो फिर ये इधर चल जाएगा और ये हो जाएगा three thousand five hundred divide by eighty eight thousand seven hundred fifty. अब हम लोग ने ढूंढ लिया कि एक रुपये में कितना लेटर्स आ रहे हैं, एक रुपये में इतना लेटर्स आ रहे हैं, एक फ्रैक्शन में है। अब हम लोग ढूंढना है कि तीन सौ पंद्रह रुपये में कितना लेटर्स आ रहा है, ये उसका उल्टा है, तो इसलिए हम लोग इसे करेंगे letters bought in rupees three hundred fifteen. अब हम लोग को यहाँ पर चाहिए था कम, क्योंकि यहाँ पर एक इनलैंड लेटर का प्राइस तो ज़्यादा है, तो हम लोग को चाहिए था एक रुपये में कितना इनलैंड लेटर आता है, तो इसलिए हम लोग ये डिवाइड। अब हम लोग को ढूंढना है कि तीन सौ पंद्रह रुपये में कितने इनलैंड लेटर आएंगे, तो अब अगर हम लोग को ज़्यादा चाहिए तो हम लोग करेंगे मल्टीप्लाई, तो letters bought in rupees three hundred fifteen, तो इसमें हम लोग इसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं three thousand five hundred by eight thousand seven hundred fifty, ये जीरो कट जाएगा, into three hundred fifteen by one लिख सकते हैं। फिर से हम लोग रिड्यूस करते हैं, फाइव वन जा फाइव थर्टी सेवन, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव सेवेंटी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा फाइव ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फोर्टीन बाई थर्टी फाइव आ गया, सेवन टू जा फोर्टीन हो गया, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। अब ये आ रहा है three hundred fifteen into two, अब ये और रिड्यूस नहीं होगा पर ये इधर हो रहा है, फाइव वन जा फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी, वन फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। अब ये आ रहा है two into sixty three, two into sixty three कितना हो गया वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। तो इसका मतलब हुआ कि हम लोग थ्री हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज में one hundred twenty six inland letters खरीद सकते हैं। अब है तीसरा question, forty men can finish a piece of work in twenty six days, how many men will be needed to finish it in sixteen days. अब यहाँ पर मान लेते हैं कि एक वर्क है, जैसे कि मान लेते हैं कि एक बिल्डिंग को, बिल्डिंग को बनाना है और उसमें चालीस लोग काम पर है और चालीस लोग उस बिल्डिंग को छब्बीस दिन में बना ले रहे हैं। अब हम लोग को देखना है, ढूंढना है कि कितने लोग हम लोग को चाहिए होगा कि जो वर्क है और कम दिन में होगा कंप्लीट हो जाए, मतलब कि सोलह दिन में कंप्लीट हो जाए। तो इसके लिए हम लोग कैसे करेंगे, अब हम लोग को ढूंढना पड़ेगा कि एक दिन में कितने वर्कर्स चाहिए कि वर्क कंप्लीट हो जाए। तो एक दिन में अगर ज़्यादा लोग हैं और कम दिन लग रहा है तो इसका मतलब है कि कम लोग होंगे तो ज़्यादा दिन लगेगा, कम लोग ज़्यादा लोग होंगे तो कम दिन लगेगा।
तो इसलिए हम लोग को ढूंढना पड़ेगा कि एक दिन में कितने वर्कर्स हो चाहिए होंगे कि वर्क कंप्लीट हो जाए। तो workers needed to complete in one day, needed to complete the work, to complete the work in one day. तो इसके लिए हम लोग करेंगे मल्टीप्लाई इन वन डे। तो फोर्टीन टू ट्वेंटी सिक्स हम लोग करते हैं, फिर ये हो जाएगा fourteen to twenty six one thousand forty. तो वन थाउजेंड फोर्टी वर्कर्स चाहिए एक दिन में कंप्लीट करने के लिए। अब हम लोग को देखना है, ढूंढना है कि सोलह दिन में ऐसे कितने वर्कर्स चाहिए होंगे कंप्लीट करने के लिए। अब अगर सोलह दिन में चाहिए तो उसके लिए सोलह दिन में कंप्लीट करना है, तो उसके लिए कम वर्कर्स चाहिए होंगे, क्योंकि अगर हम लोग मान लेते हैं कि एक दिन में वर्क कंप्लीट करना है तो उसके लिए ज़्यादा वर्कर्स चाहिए होंगे, और अगर हम लोग को उससे ज़्यादा दिन में कंप्लीट करना है, जैसे कि मान लेते हैं कि सोलह दिन में कंप्लीट करना है, तो उसके लिए हम लोग को कम वर्कर्स चाहिए होंगे। तो इसके लिए हम लोग करेंगे डिवाइड। तो workers needed to finish work in sixteen days, needed to finish work in sixteen days. सोलह दिन में कितने वर्कर्स चाहिए होंगे कि वर्क कंप्लीट हो जाए। तो इसके लिए हम लोग करेंगे डिवाइड वर्क इन सिक्सटीन डेज। तो one thousand forty divide by sixteen, ये होगा इसका आंसर। जैसे हम लोग डिवाइड करते हैं, टू एट जा सिक्सटीन, टू फाइव जा टेन, टू टू जा फोर ट्वेंटी, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर वन टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सिक्सटी, फिर ये टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन टेन, टू फाइव जा टेन। तो इसका आंसर आ रहा है सिक्सटी फाइव, मतलब कि हम लोग को सिक्सटी फाइव वर्कर्स चाहिए कि जो वर्क है वो सोलह दिन में कंप्लीट हो जाए। तो इसका ये क्वेश्चन ये बेसिकली था कि अगर एक दिन में कंप्लीट करना है काम तो फिर ज़्यादा वर्कर्स चाहिए होंगे, पर अगर हम लोग को ज़्यादा दिन में कंप्लीट करना है काम, जैसे कि सोलह दिन में या फिर छब्बीस दिन में, तो हम लोग को कम वर्कर्स चाहिए होंगे। तो अगर हम लोग को कम चाहिए तो हम लोग करेंगे डिवाइड, ज़्यादा चाहिए तो करेंगे मल्टीप्लाई। तो यही था UNITARY METHOD। So this is the end of the chapter. Please subscribe my channel and thank you so much for watching.